मेरे साथ बत्तीस लाख रुपए का फ्रॉड हुआ है। यूके से किसी ने मुझे मैसेज किया था, मेरे फ्रेंड ने, मेरी थोड़े दिन तक बात हुई उससे, उसने बोला एड्रेस दो, मैंने उसको अपना एड्रेस दिया। देन उसने गिफ्ट भेजे एयरपोर्ट पे, फिर उसके बाद से वहाँ से मेरे साथ फ्रॉड होना शुरू हो गया।
रिसेंट टाइम्स में कोविड और अनएम्प्लॉयमेंट के चलते ना कई तरह के फ्रॉड्स ऑनलाइन और ऑफलाइन फ्रॉड सामने आए हैं। उसमें से एक फ्रॉड है कस्टम्स ड्यूटी के नाम पे होने वाला फ्रॉड। और क्योंकि मैं एक लाइसेंस कस्टम हाउस एजेंट हूँ दिल्ली में, तो मैं आज आप लोगों को ऐसे तीन तरीके बताने वाला हूँ, जो तीन तरीके अगर आपको पता चल गए तो कोई भी आप कभी भी कस्टम्स के नाम पे होने वाले फ्रॉड से बचे रहेंगे। इन ये तीन तरीके अगर आप किसी को भी बताएंगे तो उनके साथ कभी भी कस्टम्स के नाम पे होने वाला फ्रॉड नहीं हो पाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और आप सभी देख रहे हैं Global Vyapar, जहां पे हम डिस्कस करते हैं International Trade के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में, drop shipping, e commerce export के बारे में। तो रिसेंट टाइम्स में क्या हुआ है कि अनएम्प्लॉयमेंट के चलते बहुत लोग कस्टम्स के नाम, Customs Duty के नाम पे होने वाले फ्रॉड का शिकार हुए हैं। अब ये होता किस तरीके से है इस बारे में थोड़ा सा मैं डिस्कस करूंगा और वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को तीन तरीके बताऊंगा जो कि एक तरह से रामबाण इलाज है इस Customs Duty के नाम पे होने वाले फ्रॉड का। तो ये चीज़ें शुरू कैसे होती है? ये चीज़ें शुरू होती हैं एक फेसबुक रिक्वेस्ट से या इंस्टाग्राम रिक्वेस्ट से। जनरली ये जो होता है ये होता है आपके मिडिल एज टू थोड़े से एजेड लोगों के साथ और मोस्टली फीमेल्स के साथ ये केस देखा गया है रिसेंट टाइम्स में कि फ़ीमेल्स ही कस्टम्स के नाम पे होने वाले फ्रॉड का शिकार हुई हैं, क्योंकि फ़ीमेल्स को कस्टम्स और इन चीज़ों से थोड़ा सा वो दूर रहते हैं, थोड़ा सा उनका कहीं ना कहीं इन चीज़ों से लिंक कम होता है। तो जनरली ये स्टार्ट होता है कि आपको एक फेसबुक रिक्वेस्ट आती है किसी फॉरेनर की, किसी भी कंट्री से हो गया, यूरोप से हो गया, इंग्लैंड से हो गया, अमेरिका से हो गया, और फिर आपकी बात होती है किसी तरह उस बंदे से, फिर आपके नंबर एक्सचेंज होते हैं, फिर आपकी काफ़ी बात होती है, बातें आगे बढ़ती हैं, वो आप लोगों को किसी तरह आपको आ, अपने सर्कल ऑफ ट्रस्ट में लेता है और आप लोगों से पर्सनल चीज़ें पूछता है, एकदम बिल्कुल जेन्युइन बंदे की तरह आपसे बात किया जाता है। और मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो चीज़ें होती है ये कम्प्लीटली ऑर्गेनाइज्ड होती है, ये कोई और ये ऐसा नहीं है कि रैंडम किसी बंदे ने फेसबुक एक फेक फेसबुक आईडी बनाई और आपको आपको उसने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दी, ये पूरा ऑर्गेनाइज्ड होता है। इसके पीछे जो लोग हैं वो काफ़ी एजुकेटेड भी होते हैं और उनको चीज़ों की नॉलेज भी काफ़ी ज़्यादा है। तो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट आता है, आपकी बात होती है, बातें आगे बढ़ती हैं, कहीं ना कहीं नंबर एक्सचेंज होता है, फिर आपको जो नंबर आपको उसकी तरफ से मिलता है वो एक इंटरनेशनल नंबर होता है। हो सकता है कि वो यूके का नंबर हो, अमेरिका का हो, यूएसए का नंबर हो। अब जो ये नंबर्स होता है, ये भी नंबर जो है ये भी काफ़ी क्या कहते हैं, ट्रिकी चीज़ है, क्योंकि उसमें S T D I S D code लगे होते हैं, जिससे कि आपको पता लगता है कि ये इस कंट्री का है। बट फ्रॉडस्टर, ये जो फ्रॉडस्टर्स है ये करते क्या है कि ये वर्चुअल फ़ोन नंबर का यूज़ करते हैं। वर्चुअल फ़ोन नंबर को प्रोवाइड करने वाले बहुत सारी ऑनलाइन वेबसाइट्स हैं जो आपको वर्चुअल नंबर्स प्रोवाइड करते हैं for business purposes and for दूसरे पर्पसेस, ऐसे फ्रॉडस्टर्स को फ्रॉड करने के लिए नहीं, एक अच्छे काम के लिए भी इन वर्चुअस नंबर्स को प्रोवाइड किया जाता है। इनका एक बहुत अच्छा यूज़ है मास मार्केटिंग के लिए, मास मैसेजिंग के लिए, तो ये उस काम में भी आता है। बट इसका गलत इस्तेमाल फ्रॉडस्टर्स करते हैं आपको कॉन करने के लिए और दिखाने के लिए कि वो बाहर देश से बात कर रहे हैं। फिर वो जब आपकी बात हो जाती है, जब आप काफ़ी इन्वॉल्व हो जाते हैं एक दूसरे में, जब और कई बार ये जो फ्रॉड होते हैं ये मैट्रिमोनियल वेबसाइट से भी देखा गया कि मैट्रिमोनियल वेबसाइट से भी बहुत ज़्यादा कॉमन है ये इस तरह के फ्रॉड्स। मैट्रिमोनियल वेबसाइट से आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकालते हैं, फिर आपको वो टारगेट इस तरीके से करते हैं कि वो आपके लिए बिल्कुल एक आइडल मैच है। फिर कहीं ना कहीं वो चीज़ों को लिंक करके आपके इंस्टाग्राम तक पहुंचते हैं, आपके फेसबुक तक पहुंचते हैं और फिर फ्रेंड रिक्वेस्ट के थ्रू आपको दिखाते हैं कि वो कोई बड़े इंजीनियर हैं या बड़े डॉक्टर हैं। ये सारा केस इस तरीके से शुरू होता है। अब जब आपके आपकी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है तो वो क्या करते हैं कि आपको बोलते हैं कि मैं पर्टिकुलर इस मैं आपके जगह पे आऊँगा, आपके पेरेंट्स से मिलूँगा या आपसे मिलूँगा, हम गेट टुगेदर करेंगे और देखेंगे कि हमारा फ्यूचर हम किस तरीके से डिसाइड कर सकते हैं। और आपको अच्छे खासे फ्यूचर की वो लोग प्रॉमिस करते हैं और सपने दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपका जो है उनके साथ बाहर देश में बहुत अच्छा फ्यूचर होने वाला है और आप उनके साथ अच्छे तरीके से रहने वाले हैं। अब वो करते क्या है कि कहते हैं कि मैं अगले महीने में आऊँगा या नहीं भी आऊँगा तो वो आपको कई तरह के एक्सपेंसिव गिफ्ट्स गिफ्ट्स भेज देते हैं। अब गिफ्ट्स हो सकते हैं कि आपको बोले भी मैंने वॉचेस भेजे हैं, मोबाइल भेजे हैं, ज्वेलरी, कई बारी ज्वेलरी और कई बारी कोई भी दूसरी तरह के एक्सपेंसिव वॉचेस वो भेज देते हैं, क्लेम करते हैं और आपको फ़ोटो शेयर करते हैं बाकायदा पैकिंग करते हुए और प्रॉपर ट्रैकिंग आईडी के साथ वो आपको फ़ोटो शेयर करेंगे कि मैंने ये आपको भेजा है तो ये आपको कुछ दिनों में रिसीव हो जाएगा, तो आप इसको पक्का कलेक्ट कर लेना। अब आ, सारा गेम यहाँ से शुरू होता है। अब कुछ दिनों बाद क्या होता है कि आपको सामने से कॉल आता है और बोला जाता है कि मैं कस्टम डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ और आपका नाम पे एक पार्सल आया है जिसकी ट्रैकिंग आईडी ये है।
उन्होंने बोला कि यहाँ पे आपका पैकेज आ गया है, आपको कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़नी कर, करनी पड़ेगी, आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, आरबीआई को देना पड़ेगा, ये सब फॉर्मेलिटी सारी ड्यूटीज़ पे करनी पड़ेगी। उसको देते देते मैंने लोन लिया अपने फादर से, ग्रेजुटी ली, उनकी अपना पैसा लगाया, अपनी सेविंग लगाई, मैंने बत्तीस लाख रुपए वेस्ट कर दिए अपने।
अब ये चीज़ इतनी ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड होती है कि आपको जो ट्रैकिंग आईडी मिलता है उस ट्रैकिंग आईडी को आप ऑनलाइन जाकर सर्च करेंगे तो आपको वो प्रॉपर ट्रैकिंग भी दिखाएगा कि ये यूके से डिस्पैच हुआ है या यूएसए से डिस्पैच हुआ है और करंटली इंडिया में है कस्टम्स के अंडर। ये एक प्रॉपर वेबसाइट बनाते हैं लोगों को कॉन करने के लिए। कई बारी एक वेबसाइट होती है, कई बारी <clears throat> एक छोटा सा पेज बना लेते हैं लोग जिसमें कि पर्टिकुलर सिर्फ आपकी ट्रैकिंग आईडी खुलती है और कुछ नहीं खुलता है। मैंने खुद अपने एक्सपीरियंस किया है, कई लोगों को मैंने बताया है कि किस तरीके से इन चीज़ों से बचा जाए। तो वो आप उसको ट्रैक करेंगे तो आपको दिखाएगा कि ये आपका ट्रैक हो रहा है, आपका ये कस्टम्स में अटका हुआ है। अब क्या होता है कि सामने से एक बंदे का कॉल आएगा और आपको बोला जाएगा कि भाई आपका ये आइटम आया हुआ है और इसको छुड़ाने के लिए आपको Customs Duty पे करनी पड़ेगी।
मैं इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बात कर रही हूँ ये आपका एक पार्सल आया हुआ है, ये लिलियन एडवर्ड ने भेजा है, मालूम है आपको?
अब सबसे बड़ी <laughs> दिक्कत वाली बात यही आ जाती है कि कस्टम ऑफिसर आपको कॉल कर रहा है और बोल रहा है कि आपको ड्यूटी पे करनी पड़ेगी, जो कि कभी भी नहीं होता है। कस्टम ऑफिसर कभी भी आपको कॉल नहीं करते हैं और ड्यूटी के लिए नहीं बोलते हैं। अब चलिए आपको कॉल भी कर दिया, अब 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 उनको वो जनरली क्या करते हैं, शुरू में बहुत ही कम एक अमाउंट आपसे चार्ज करते हैं, बोलते हैं पाँच हज़ार या छः हज़ार रुपये है आपका ऐसा एक्सपेंसिव गिफ्ट आया हुआ है, पर्सनल आइटम कुछ भी बोलेंगे आपसे कि पर्सनल आइटम की कैटेगरी में आएगा और आपको बहुत ही कम ड्यूटी पे करनी पड़ेगी, एक नॉमिनल अमाउंट पे करके आप ले लेंगे। अब जब आपने वो नॉमिनल अमाउंट पे कर दिया तो उनको पता लग जाता है कि हाँ भाई इसको नीड है और चीज़ों के बारे में पता भी नहीं है। बस गेम वहाँ से, मेन गेम वहाँ से शुरू होता है। अगर आपने छः हज़ार या दो हज़ार या पाँच हज़ार कुछ भी अमाउंट उनको पे किया तो मेन उनका गेम जो है वहाँ से शुरू होता है। तब उनको पता लगता है कि इस बंदे को, सामने वाले को नॉलेज नहीं है और ये कहीं ना कहीं इसके अंदर ग्रीड है कि मेरे को ये सारा सामान मिलने वाला है, रोलेक्स की घड़ियाँ हो गई, महंगे वो क्या कहते हैं मोबाइल फ़ोन्स हो गया या कुछ भी हो गया, वो आपको मिलने वाला है। तो जब आपने छोटा सा अमाउंट पे कर दिया, अब सीरीज़ ऑफ कॉल्स शुरू होती हैं। अब इसके बाद उसका कोई सीनियर फ़ोन करेगा या कोई और बंदा उसके डिपार्टमेंट से फ़ोन करेगा, बोलेगा कि मैं फ़लाना डिपार्ट कस्टम के फ़लाना डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ, मैं फ़लाना बंदा हूँ और आपने जो ये Customs Duty पे किया है, हमने ड्यूरिंग एग्जामिनेशन या ड्यूरिंग एक्सरे हमको पता लगा है कि इसके अंदर बहुत एक्सपेंसिव ज्वेलरी है या काफ़ी सारा कैश आया हुआ है। कई बार कहते हैं कि वो ब्रिटिश पाउंड्स आए हुए हैं या यूएसए के डॉलर आए हुए हैं, तो जिसके कारण अब जिसके चलते आपको आपके ऊपर पेनल्टी लगेगी, आपके ऊपर केस किया जाएगा कि आपके नाम पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस होगा या स्मगलिंग का केस होगा, इस तरह का केस होगा करके आपको डराया जाता है।
कि इसमें करेंसी भी चिपकी हुई है, चालीस हज़ार पाउंड स्टर्लिंग। इसमें मनी लॉन्ड्री का केस बन जाएगा मैम, आपको और पे करना पड़ेगा। मैम मेरे पास सारे
कभी कभी मैंने देखा है कि वो लोग आपको समन तक भेज देते हैं। एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट भी मेरे पास आया था, मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुनाता हूँ। अब क्या हुआ था कि हम कस्टम हाउस एजेंट है तो हम लोग जनरली काफ़ी बिजी रहते हैं। तो एक सैटरडे सुबह मैं सो रहा था, अब एक बंदे का बैक टू बैक मेरे पे कॉल आया दुबई से व्हाट्सएप पे, दस कॉल किए उस बंदे ने मेरे को, दस कॉल किए, बट मैंने उठाया नहीं क्योंकि कई सारे अननोन नंबर से हमारे पास कॉल आते हैं जनरली, बहुत काफ़ी आते हैं, तो मैं जनरली उनका रिप्लाई नहीं करता। बट उसने फिर मेरे को मैसेज टाइप करके भेजा कि मैं ये ये हूँ और ये ये मेरी दिक्कत है। तो फिर उन्होंने जब इलेवेंथ या ट्वेल्थ टाइम मेरे को फ़ोन किया तो मैंने फ़ोन उठा लिया। तब उन्होंने क्या बोला कि मैंने दुबई से अपने दोस्त के लिए ये India में एक सेक्स टॉय भेजा है। अब आपको पता है कि India में किसी भी तरह का सेक्स टॉय इंपोर्ट करना कम्प्लीटली रिस्ट्रिक्टेड है, कम्प्लीटली इनलीगल है। अब वो क्या कह रहा है मेरे को कि मैंने जिसके नाम पे इसको भेजा था, कह रहा है एक सिंगल पीस था, मैंने कमर्शियल आइटम नहीं उतारा था, मतलब आठ दस पंद्रह सौ पीसेस नहीं थे, सिर्फ एक सिंगल आइटम भेजा था उसके पर्सनल यूज़ के लिए, किसी भी यूज़ के लिए। तो वो चीज़ अटक गई थी और उसको कस्टम ऑफिसर की तरफ से कॉल जा रहा था कि आपका ये चीज़ आया हुआ है और आपके नाम पे ये लीगल एक्शन लिया जाएगा, हम आपको एक प्रॉपर मेल भेज रहे हैं। और उनको कॉल गया था बाकायदा और उनके पास एक प्रॉपर नोटिस भी गया था कि ये ये है। तो वो काफ़ी डर गए थे। तब मैंने उनको समझाया था कि देखिए कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपके नाम पे किसी ने गिफ्ट भेजा हो बाहर से और रिसीवर के नाम पे कोई केस हो जाए या कुछ भी हो जाए। अगर सपोज़ कुछ होता भी है ना, कुछ ऐसा सपोज़ आप, आप कहेंगे कि भाई हमने ड्रग्स इंपोर्ट कर लिया, किसी ने हमारे नाम पे ड्रग्स भेज दिया, तो सबसे पहली बात है कि कैश या एक्सपेंसिव ज्वेलरी कुछ भी ऐसा कुछ भेजेंगे ना, कैश एक तो कैश को ट्रांसफ़र करने के लिए बाईलेटरल ट्रांसफ़र के लिए मल्टीलेटरल मतलब ओवरसीज़ ट्रांसफ़र के लिए रेमिटेंस होता है। रेमिटेंस बैंक के थ्रू एक प्रॉपर चैनल बना हुआ है जिसके थ्रू चीज़ें एक कंट्री से दूसरे कंट्री में कैश ट्रैवल करता है, जिससे कि पूरा आरबीआई को हिसाब रहता है। उसके अलावा कैश ट्रांजैक्शन का और कोई माध्यम नहीं है। हाँ, एक है मनी लॉन्ड्रिंग, जिसमें कि आपको पता है कि कहीं यहाँ पे कैश देते हैं, वहाँ पे आपका कोई जानने वाला आपके अकाउंट से निकाल के देता है, वो अलग चीज़ है। बट आपको बाई पोस्ट या बाई कुरियर या बाई शिपमेंट आप कभी भी कैश को नहीं भेज सकते, क्योंकि वो एक एक्सरे में भी आ जाएगा। पहली बात तो ये है, ओरिजिन में ही अटक जाएगा। इन केस मान लीजिए कि कुछ भी हुआ, एक परसेंट वो ओरिजिन से निकल गया और वो इंडिया में आ गया, तो इंडिया में आने के बाद भी अगर वो कैश रिसीव होता है कस्टम ऑफिसर को, और ऑफिस या सपोज कोई ड्रग्स रिसीव होता है आपके नाम पे, किसी ने कुछ ड्रग्स भेज दिया कि कोकेन हीरोइन कुछ भी भेजा आपके नाम पे, तो वो कस्टम ऑफिसर जो है ना वो आपको कॉल नहीं करेगा, वो सीधा आपके घर पे आके आपको लेके जाएगा बाकायदा जीप में बिठा के। तो कॉल कभी भी नहीं आता कस्टम ऑफिसर का, कॉल वो कभी नहीं भेजेंगे, ना ही आपको मेल भेजेंगे। देखिए मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है इंडिया पोस्ट के साथ, जो कि जनरली लोग वह गिफ्ट्स वगैरह को भेजने के लिए काम कर, आ, काम में आता है इंडिया पोस्ट, तो उनका मेल आता है लास्ट तक, वो भी एक महीने डेढ़ महीने बाद में जाके मेल आता है। कॉल वो कभी भी नहीं करता, चाहे आपका वो पार्सल पड़े पड़े सड़ जाए, कॉल तो आउट ऑफ द पिक्चर है, कॉल कभी भी नहीं आता है, कॉल आएगा ही नहीं, 99% कॉल नहीं आएगा, 1% क्या पता कुछ भी हो सकता है, बट कॉल कभी नहीं आता। वो आपको मेल करते हैं प्रॉपर कि आपके नाम पे ये पार्सल आया हुआ है, आप प्लीज़ आके इसको, आ, ये पर्टिकुलर आइटम है जिसकी वजह से हमने इसको रोका हुआ है, तो आप आके इसके क्लैरिफाई करिए, रेमिटेंस वगैरह प्रूफ दीजिए और इसका वैल्यूएशन प्रूफ करिए और अपना जो भी कस्टम ड्यूटी है उसको पे करके लेके जाइए। अभी मैंने पीछे गौरव तनेजा जी का वीडियो देखा था, जो कि फ्लाइंग बीस्ट के नाम से उनका चैनल है, उसमें एक लड़की आई हुई थी जिनको बत्तीस लाख रुपए किसी ने इस तरीके से ठग लिए। मतलब एक के बाद एक सीरीज़ ऑफ कॉल्स आते रहे उनके पास कि आपके, जब उन्होंने पहला कस्टम ड्यूटी पे किया तो उसके बाद बोला कि आपके इसके अंदर, आपके पार्सल के अंदर कैश है काफ़ी सारा, मतलब वो कैश को अगर आप कन्वर्ट करेंगे इंडियन रुपीज़ में तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पचास लाख या एक करोड़ रुपये आपका हो जाएगा। तो वो आप इनको क्या कहते हैं पेनल्टी दे दीजिए, फ़ाइन पेनल्टी जो भी है वो दे दीजिए और अपना कैश लेके जाइए, नहीं तो आपके नाम पे ये हो जाएगा, आपके नाम पे वो हो जाएगा, आपके नाम पे लीगल एक्शन लिया जाएगा, नोटिस लिया जाएगा। सिर्फ फ़ोन पे बात होते हैं और रैंडम वो आपको वो देते हैं, क्या कहते हैं, बैंक अकाउंट्स डरा डरा के, और आपको अलग अलग बैंक अकाउंट्स में पैसे ट्रांसफ़र कराए जाते हैं। लड़की के साथ जेन्युइन केस है, लड़की आप, मैं वीडियो लिंक में भी डालूंगा, मैं हो सके तो फ्लाइंग बीस्ट जी को मैं इस वीडियो पे टैग भी कर दूंगा।
सबसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ किसी के बहकावे, क्योंकि आजकल ऑनलाइन फ्रॉड इतनी बड़ी इंडस्ट्री हो गई है। ये एक ऑर्गेनाइज इंडस्ट्री का इसने शेप ले लिया है। बाय ऑर्गेनाइज इंडस्ट्री आई मीन की।
ताकि वो मे बी इसको शेयर कर दे और लोगों को पता चले कि किस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। तो उस लड़की को बत्तीस लाख रुपए, छब्बीस साल की यंग पढ़ी लिखी लड़की थी, उसके साथ ये फ्रॉड हो सकता है तो किसी के साथ भी हो सकता है। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज की डेट में कि ताकि लोगों को टेक्निकल पता लगे कि टेक्निकल क्या चीज़ होती है। अब अगर वो आपका सपोज़ वो ड्रग्स या कैश आ भी जाता ना, तो आपको वो फ़ोन करके नहीं बोलेंगे, वो आपको घर पे आएंगे और बाकायदा उठा के लेके आराम से जीप में बिठा के लेके जाएंगे डीआरआई वाले।
D R I यानी डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, तो इन सारी चीज़ों को डील करती है। टॉप मोस्ट अथॉरिटी है हमारी इंडिया की जो International Trade और Remittances को डील करती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को डील करती है। तो ये आपको पता लगा कि ये सारी चीज़ें किस तरीके से होती है। Customs Duty के नाम पे आपको कभी भी कॉल नहीं आता, आपके नाम पे कोई भी कॉल करके नहीं डरा सकता। चीज़ें हमेशा एक लीगल चैनल से चलती हैं, आपको एक प्रॉपर मेल आता है, आपके नाम पे एक प्रॉपर नोटिस आता है, उसके बाद चीज़ें आगे कम बढ़ती है, कभी भी कॉल नहीं आता। अब इसको प्रिकॉशन के तौर पे आ, हमारे दिल्ली साइबर सेल क्या कहता है, एक बार दिल्ली साइबर सेल का देख लेते हैं कि दिल्ली साइबर सेल के हिसाब से हम लोगों को क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए ताकि हमारे साथ इस तरह के customs fraud ना हो। देखिए दिल्ली साइबर सेल के हिसाब से ये प्रिकॉशंस ये क्या कहते हैं। दिल्ली साइबर सेल कहता है कि keep your personal information on Facebook and other social media apps private to the maximum extent possible. Fraudster reach through publish publicly available personal information to choose target and attack strategy. Same चीज़ है कि मैट्रिमोनियल के थ्रू, देखिए एक बारी के लिए क्या होता है ना कि आप अगर प्राइवेट भी करते हैं ना तो आजकल मैट्रिमोनियल के थ्रू क्या करते हैं वो लोग, मैट्रिमोनियल में जाते हैं, ढूंढते हैं कि कौन उनका टारगेट हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे most of the personal information जो है अवेलेबल रहती है लोगों के लिए। तो वहाँ से आपको पहले देखते हैं, फिर वो फेसबुक में सर्च करते हैं, फिर फेसबुक में फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज के एक आइडियल प्रॉस्पेक्ट बन के आपके साथ बात करके चीज़ों को आगे बढ़ाया जाता है। ठीक है, नेवर एक्सेप्ट, सेकंड पॉइंट ये कहते हैं कि never accept friend request from strangers और people from whom you don't know real in life. कहते हैं कि ऐसे बंद अननोन लोगों के साथ वो फ्रेंडशिप मत करिए और बात मत करिए फेसबुक पे। Don't be tricked by I S D calling number, they can be easily generated through mobile apps. Same चीज़ मैंने बोली थी कि बहुत सारे मोबाइल ऐप्स और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से आपको इस तरह के आई एस डी नंबर्स मिल सकते हैं, virtual I S D numbers, virtual numbers कहते हैं इनको। Never deposit any money on fraudsters instruction even if the amount is small. If deposit they will manipulate your desire to save the deposited fund to extract more money on various pretext. मतलब यही हो गया कि अगर आपने छोटा सा अमाउंट डाल दिया तो वो यही बोलेंगे कि आपने छोटा अमाउंट तो डाल ही दिया, थोड़ा अमाउंट और डाल दो, आपको पैसा भी मिल जाएगा और आपको प्रॉफिट भी हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर आपके अंदर काफ़ी जो ये जो पार्सल आया हुआ है इसमें काफ़ी एक्सपेंसिव गिफ्ट्स हैं और उसको आप अगर मार्केट में बेचेंगे और कैश भी है इसके अंदर तो आपका सारा का सारा जो भी आप डिपॉजिट इस टाइम पे फाइन पेनल्टी या ड्यूटी पे करने वाले हैं वो सारा आपका वसूल होने वाला है। तो ऐसा कभी भी नहीं करना। Cross check with custom department, airport authorities, foreign embassies, E T C, verify the bonus claims of the person. देखिए ये पॉइंट मुझे थोड़ा सा वेग लगता है कि फाइव फिफ्थ जो पॉइंट है ना ये कहीं ना कहीं वेग पॉइंट है, क्योंकि कस्टम्स अथॉरिटी के साथ एयरपोर्ट अथॉरिटी और फॉरेन एम्बेसीज के साथ इंटरेक्ट कर पाना इतना ईजी नहीं है, उनका कोई प्रॉपर चैनल नहीं है इंटरेक्शन का, कोई पब्लिक डीलिंग पोर्टल नहीं है। तो ये वाला थोड़ा सा मेरे को वेग लग रहा है। uh, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि वो कौन से तीन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने चाहिए जब भी आपके साथ ऐसे फ्रॉड होते हैं। देखिए सबसे पहला कि वो आपको कभी भी कॉल नहीं करेंगे, कॉल कभी भी आपको कस्टम्स डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं आता, चाहे आपके पार्सल के अंदर ड्रग्स आया हो, कैश आया हो, जो कि कभी नहीं आता, इनके वन परसेंट आ भी गया हो, बहुत एक्सपेंसिव गिफ्ट हो, चाहे उसके अंदर रोलेक्स घड़ी ही क्यों ना, आपको कभी भी क्या कस्टम्स डिपार्टमेंट वाला ऑफिसर कभी भी आपको कॉल नहीं करेगा, चाहे आपका पैकेज पड़े पड़े सड़ जाए। वो एक महीने बाद आपको मेल कर सकते हैं एक बार के लिए कि आपका पैकेट पड़ा हुआ है, हमें लगता है कि इसकी वैल्यूएशन कम है या फलाना इसमें प्रॉब्लम है, तो आप आके इसको क्लैरिफाई करो और अपना पैकेज कस्टम ड्यूटी भर के लेके जाओ। पहला पॉइंट हो गया, वो आपको कभी भी कॉल नहीं करेंगे। सेकंड पॉइंट है आपका करेंसी। करेंसी को लेके चलते हैं। करेंसी और जो ज्वेलरीज हैं वो कभी भी आप लोग इंपोर्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर करेंसी के लिए मैंने आप लोगों को बताया कि एक प्रॉपर रेमिटेंस का चैनल है जो बैंक टू बैंक चलता है, या आज की डेट में कुछ नए ऐप्स भी आ गए हैं Remittances को, उसको हम अलग रखते हैं। प्रॉपर चैनल है, रेमिटेंस कहते हैं। जब भी हम ओवरसीज़ में पेमेंट करते हैं तो उसको आउटवर्ड रेमिटेंस, जब ओवरसीज़ से पेमेंट आती है तो इनवर्ड रेमिटेंस कहते हैं उसको। बैंक टू बैंक ट्रांसफ़र होता है, एज ए फिजिकल फॉर्म में कभी भी ट्रांसफ़र नहीं होता है कैश। तो ट्रांजेक्शन, कैश का ट्रांजेक्शन कम्प्लीटली इम्पॉसिबल है, रिस्ट्रिक्टेड है, नॉट अलाउड है। तो अगर वो कोई बंदा ओवरसीज़ से भेजता है तो वो ओवरसीज़ में ही अटक जाएगा, India में कभी भी नहीं आ पाएगा। इन केस India में आ जाता है तो वो पार्सल आपको कभी भी नहीं मिलेगा, चाहे आप कितना भी कुछ भी कितना भी पैसा दे दो। तो ये हो गया। सेकंड हो गया आपका जो ज्वेलरी है, ज्वेलरी भी एक्सपेंसिव ज्वेलरी जो होती है वो अप टू एक, एक उसका भी एक प्रॉपर डिफरेंट चैनल होता है, उसको इंपोर्ट करने के लिए एक प्रॉपर डिफरेंट एक पूरा का पूरा वो होता है, प्रोटोकॉल होता है, वो भी आपको कंप्लीटली इस पिक्चर से बाहर हो जाता है। तो ज्वेलरी भी कोई आपको एक्सपोर्ट नहीं कर सकता। सबसे पहले तो वो बाहर देश में ही फंस जाएगा, क्योंकि कुरियर में गिफ्ट्स जो भेजने का लिमिट होता है वो पाँच दस हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होता। आप कभी भी एक्सपेंसिव ज्वेलरी या कोई भी प्रीशियस मेटल गिफ्ट के फॉर्म में नहीं भेज सकते जिसकी वैल्यू दस हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा हो ओवरसीज़ से India में। और India में अगर आपका, आपका वो चीज़ आ भी जाता है ज्वेलरी तो कभी नहीं आएगी, गोल्ड सिल्वर ये सब नहीं आएगा। कभी कोई प्रेशियस स्टोन आ भी जाता है तब भी आपको मेल आएगा, कभी भी आपको कॉल नहीं आएगा। सेकेंडली वो अगर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है कि वो ड्यूटी डिपॉजिट कराते हैं किसी बैंक अकाउंट में। अब मैं आपको बता देता हूँ कि कस्टम्स ड्यूटी जो है पूरे ऑल ओवर India में उसके लिए सिर्फ एक सेंट्रलाइज्ड वेबसाइट है जहाँ पे कस्टम्स ड्यूटी जमा होती है, जहाँ पे कमर्शियल ड्यूटी से लेके सभी तरह की ड्यूटी जमा की जाती है, जिसका है आइस गेट। आइस गेट का एक ड्यूटी पोर्टल है, उसी जगह पे सिर्फ इम्पोर्ट ड्यूटी या किसी भी तरह की International Trade से रिलेटेड ड्यूटी जमा होती है। उसके अलावा और कोई वेबसाइट नहीं है, कुछ नहीं है जहाँ पे कस्टम्स ड्यूटी जमा होती है। तो थर्ड पॉइंट हो गया कि कस्टम्स ड्यूटी जमा करने के लिए एक सेंट्रलाइज वेबसाइट है जहाँ पे आपको प्रॉपर लॉगिन करना पड़ता है बैंक के थ्रू, इंटरनेट बैंकिंग से। आपके पास आईसी कोड वगैरह होना चाहिए प्रॉपर तरीके से, तभी आप वहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। वहाँ पे list of bank, list of banks हैं जिस बैंक्स के थ्रू आप कस्टम्स ड्यूटी पे कर सकते हैं और वहाँ पे आपका प्रॉपर टी आर सिक्स चलान भी जनरेट होता है जब आप पेमेंट करते हैं। तो ये तीन पॉइंट्स हैं जो आपको हमेशा याद रखने हैं कि फ्रॉड जो कस्टम ड्यूटी कस्टम ऑफिसर है वो आपको कभी भी कॉल नहीं करता, चाहे आपका कितना भी एक्सपेंसिव रोलेक्स की घड़ी ही क्यों ना आई हो, वो आपको मेल करेंगे या नोटिस भेजेंगे। सेकंड, आपका कैश और एक्सपेंसिव ज्वेलरी आप कुरियर से नहीं भेज सकते, ये कंप्लीटली रिस्ट्रिक्टेड है और इम्पॉसिबल है भेज पाना और रिसीव कर पाना। थर्ड, कस्टम्स ड्यूटी जमा करने के लिए एक सेंट्रलाइज वेबसाइट है ice gate dot G O V dot in, जहाँ पे पूरे India की जितनी भी कस्टम्स ड्यूटी रिलेटेड, कस्टम से रिलेटेड ड्यूटीज़ हैं और ड्रॉबैक्स हैं, उन सब का ट्रांजैक्शन आपका ice gate dot G O V dot in पे होता है। आई होप कि आप लोगों को पता लग गया हो कि ये सारी चीज़ें जो कस्टम्स के नाम पे होने वाला फ्रॉड है किस तरीके से India में ऑपरेट करता है। और मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को नॉलेज मिले।
कि किस तरीके से इन फ्रॉड से बचा जाए आने वाले टाइम में, क्योंकि इस तरह के फ्रॉड जो है कस्टम्स के नाम पे होने वाले ये बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं लोगों के साथ। और मैं आप लोगों को एक चीज़ इसमें और ऐड करना चाहूँगा, अगर इन केस आपके साथ बाई चांस, क्योंकि वीडियो की रीच क्या पता कई लोग नहा देखते हो, कई बारी कई लोग डर जाते हो, कुछ भी होता हो फलाना, फॉर एनी रीज़न अगर आपने ड्यूटी पे कर दी, मतलब आपका पैसा चला गया कस्टम्स फ्रॉड के नाम पे, तो कंप्लेन कैसे करनी है, विक्टम्स जो है उनको किस तरीके से आगे चीज़ें प्रोसीड करनी है। Immediately contact your bank to proceed the payment you have made. अगर आपने कोई भी पेमेंट करी है तो आप अपने बैंक को फ़ोन करके बता सकते हैं कि उस ट्रांसफ़र को जो है अभी रोक दीजिए, क्योंकि अगर वो ट्रांसफ़र नहीं हुआ, अगर आई करेंगे तो ऑब्वियसली वो तुरंत चला जाता है। अगर कुछ भी और तरह का पेमेंट किया हो तो आप एक बार बैंक में फ़ोन करके पता कर सकते हैं। जो भी आपने जिस भी यू आर एल से आपने वो प्रोफाइल आपको आपसे बात हुई थी फेसबुक पे, उस या उस पूरे प्रोफाइल का आप क्या कहते हैं स्क्रीनशॉट लेके रख दीजिए। कंप्लेन के टाइम पे स्क्रीनशॉट दे दीजिए, यू आर एल दे दीजिए उस बंदे का जिसमें कि वो क्लियरली दिख रहा हो। पुलिस में जब आप कंप्लेन करेंगे ऑनलाइन साइबर सेल में या जो भी आप अगर ऑफलाइन कंप्लेन लिखाते हैं, कंप्लेन करिए नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में describing complete incidents along with the above mention document. ये जो आपके बैंक ट्रांसफ़र है और आपके जो प्रोफाइल के उसके स्क्रीनशॉट्स हैं उन सबको अपने संभाल के रखना है और जाके एफ I R करनी है उसके साथ, और वो सारे आपको पुलिस वाले को देने हैं। Save the soft copy of all above mention documents in soft form and provide them to the investigating officer on a C D along with the hard copy. Same चीज़ है कि आपको जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट अवेलेबल है उस फ्रॉडस्टर से रिलेटेड, उन सब का एक पेन ड्राइव में उनको डिजिटल इन्फॉर्मेशन डाल के दीजिए और प्लस एक हार्ड कॉपी भी उनको प्रोवाइड करिए। और वो हो सके तो कुछ जनरली इस केस में पैसा वापस नहीं आता, क्योंकि पैसे एक दूसरे एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में बाउंस होता रहता है और वो पता ही नहीं लग पाता कि वो अमाउंट गया कौन से बैंक अकाउंट में और कहाँ से निकला गया। वो किसी झारखंड के किसी अकाउंट से या बिहार के किसी अकाउंट से निकल चुका होता है। तो जनरली ये चीज़ें नहीं पकड़ में आती सबसे, तो इसका प्रिकॉशन ही इसका क्योर है। तो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना मेरा काम था और यही इसका प्रिकॉशन है कि आ, इस तरीके से ये फ्रॉड इंडिया में काम करता है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और आई होप कि आप लोगों को पता लग गया होगा कि इन चीज़ों से किस तरीके से आगे आने वाले टाइम में आप बच सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते, थैंक यू.